My dear student, welcome you in Dhara classes. आज मैं क्लास ट्वेल्व के इंग्लिश फ्लेमिंगो प्रोज का थर्ड चैप्टर Deep Water का मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। 45 multiple choice questions are very important for your board examinations, CBSE board, UP board and other boards. तो हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। ये फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे आप। At the end of the experience Douglas felt, अनुभव के अंत में अर्थात प्रशिक्षण के अंत में अनुभव जो भी प्राप्त किया था उस डगलस ने, उन्होंने विचार किया था, उसने विचार किया। तो A B C D four option दिया गया है, तो इसमें आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, रियलाइज्ड। रियलाइज का मतलब होता है किसी चीज़ को अनुभव करना, किसी चीज़ को महसूस करना, तो ये आपका बी ऑप्शन सही है इसमें क्वेश्चन नंबर वन में। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर टू देखेंगे। All we have to fear is fear itself. सारे भय को हम भय स्वयं समझ बैठते हैं जब समझ लिए हैं। हु सेड दीज वर्ड्स, इन शब्दों को कौन कहा है, किसने बताया है? तो इसमें आपका फोर ऑप्शन दिया गया है। फोर ऑप्शन में डी ऑप्शन सही है, प्रेसिडेंट रोजवेल्ट ने। प्रेसिडेंट रोजवेल्ट ने इस विषय में बताया है कि जो डर होती है वो डर स्वयं डर को उत्पन्न करा देती है। तो यहाँ पर जो है डी ऑप्शन आपका सही होगा। इसके पश्चात क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे। What do you think you can do to me, आप क्या सोचते हैं कि तुम कर सकते हो मेरे लिए। These words were spoken by Douglas to, ये शब्द जो है बोले गए थे डगलस के द्वारा, किसके विषय में बोले गए थे? तो ये देखेंगे ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, टू टेरर, अर्थात टेरर, टेरर मीन्स होता है भय, भय के विषय में, डर के विषय में बोले गए थे डगलस के द्वारा। तो आगे देखेंगे question number four. Question number four आपके लिए देखेंगे कि व्हेनेवर टेरर स्ट्रक अगेन, जब कभी भय पुनः उत्पन्न हो या पुनः जो है हमें ग्रसित करे, डगलस वुड स्टार्ट, तो डगलस स्टार्ट करते थे, प्रारंभ कर देते थे। तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, टॉकिंग टू टेरर, अर्थात भय के विषय में बातें करना। तो भय के विषय में बातें करना, ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। देखें question number five. Question number five, Douglas had to repeat exhaling and inhaling exercise. Exhaling का मतलब होता है कि जो है बाहर सांस लेना बाहर सांस लेने को एक्सहेलिंग कहते हैं, एक्सहेलिंग्स, और इनहेलिंग का मतलब होता है अंतः श्वसन, अंदर की ओर सांस लेना। तो Douglas had to repeat exhaling and inhaling exercise, Douglas ने दोहराना प्रारंभ किया था, अंदर की ओर सांस लेना और बाहर की ओर निकालना, इस तरह से। तो इसमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं, तो फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, हंड्रेड टाइम्स। हंड्रेड टाइम्स का मतलब होता है सौ बार, सैकड़ों बार। तो ये आपका ऑप्शन नंबर ए सही है यहाँ पर। इस प्रकार हम देखें question number six. Question number six में he practice in the pool, वो अभ्यास करता था तालाब में। तो इसमें देखेंगे फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर बी सही है, फाइव डेज ए वीक, अर्थात एक सप्ताह में पाँच दिन, पाँच दिन वो अभ्यास करता था। कहाँ पर अभ्यास करता था? तालाब में। तो ये ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। इसके पश्चात हम देखेंगे question number seven. Question number seven में देखेंगे after being haunted by fear for many years, वर्षों तक भय से ग्रसित होने के पश्चात डगलस डिसाइडेड, डगलस ने निर्णय किया टू लर्न टू स्विम, तैराकी को सीखने का, अर्थात तैरना सीखने का उन्होंने निर्णय लिया। He took the help of, उसने मदद ली थी। किसकी मदद ली थी? तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है। इसमें आप देखेंगे एन इंस्ट्रक्टर, इंस्ट्रक्टर कहते हैं जो एक प्रशिक्षक होता है, उस प्रशिक्षक को इंस्ट्रक्टर कहते हैं। तो एन इंस्ट्रक्टर के द्वारा उसने मदद ली थी किसके विषय में? तैराकी सीखने के लिए। आगे देखेंगे question number eight. Question number eight में when he regained consciousness he, when he regained, regained का मतलब होता है पुनः प्राप्त करना। व्हेन ही रीगेन्ड कॉन्शियसनेस का मतलब होता है चेतना। तो उन, उसने जो है जब चेतना को प्राप्त किया, व्हेन ही रीगेन्ड, उसने चेतना को कब प्राप्त किया, ही उसके लिए प्राप्त ही लिखा हुआ आगे, इसका option A B C D में से आप देखेंगे कि ऑप्शन नंबर सी सही है। Shook and cried and didn't eat anything, वो चिल्लाता रहा, अपने कार्य में शांतिपूर्वक रहा और डिडंट ईट एनीथिंग मतलब कुछ भी नहीं खाया। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर एट में ऑप्शन नंबर आपका सी सही माना जाएगा। आगे देखेंगे question number nine, Douglas bent down towards the bottom. Bottom means होता है तल, तालाब का जो तल होता है। Douglas bent down towards the bottom, Douglas नीचे तल की ओर गया। तो इसमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं, फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। कितनी बार वो बॉटम में गया, नीचे की ओर गया जब वो डूब रहा था, तो थ्री बार, यानी थ्री, ये जो सी ऑप्शन है आपका ये करेक्ट है। आगे देखेंगे माय डियर फ्रेंड्स, इसमें देखेंगे question number ten, the water in the pool had a, तालाब के पानी में था, क्या था? तो इसमें A B C D four option दिया गया है। डर्टी येलो टिंग, इसमें देखेंगे डर्टी येलो टिंग अर्थात जो गंदगी से युक्त था, पीलापन था, तो ये सारे दृश्य थे उस पानी के। तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर आपका ए सही है, डर्टी येलो टिंग। आगे देखेंगे question number eleven, when Douglas tried to yell, when Douglas, Douglas try to yell, yell means होता है कि किसी चीज़ के लिए जो है कष्ट में झेलना, किसी चीज़ को जो है स्वयं जो है अनुभव करना, कष्ट को झेलना। तो यहाँ पर देखेंगे, हाँ देखेंगे my dear student, question number eleven, when Douglas try to yell, अर्थात जब डगलस ने आवाज़ करना यानी कष्ट के में आकर के आवाज़ करना प्रारंभ किया था, आवाज़ करने की प्रयास किया था, तो इसमें से A B C D four option दिया गया है, तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका बी सही है, नो साउंड केम आउट, तो उसकी आवाज़ जो है बाहर नहीं आती थी, अर्थात उस आवाज़ जो थी उसकी बाहर नहीं आती थी। तो ये ऑप्शन नंबर आपका बी सही है। आगे देखेंगे question number twelve, the nine feet seem to Douglas like, nine feet प्रतीत होता था डगलस को, लाइक, इसमें जो है फोर ऑप्शन दिया गया है, इस फोर ऑप्शन में आपकी नाइन्टी फीट यानी जो नाइन फीट था वो नाइन्टी फीट के बराबर दिखाई पड़ता था, नौ फीट बराबर नब्बे फीट की दिखाई पड़ता था, अर्थात उसको अनुभव होता था, प्रतीत होता था। तो ये ऑप्शन नंबर बी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे, दो डगलस वाज फ्राइटेंड, यद्यप डगलस जो है भयभीत था, डरा हुआ था, ही वाज not, इसमें ए बी सी डी में से हम देखेंगे कि ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, out of his wits, out of his wits, फिर भी वो पूरी तरह से उस भय से अलग था, अर्थात भयभीत तो था लेकिन फिर, फिर भी उस शर्त की तरह से जो है उसमें जो है वो उस शर्त को मानने के लिए तैयार था। आगे देखेंगे question number fourteen, Douglas calls him a, Douglas उसे पुकारता है, ए मीन्स एक, अब क्या कहकर पुकारता है, फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, ये beautiful physical specimen, a beautiful physical specimen, एक सुंदर शारीरिक स्पाइसमैन के रूप में उसको कहकर के पुकारता है। तो ये ऑप्शन नंबर आपका सी सही है। इसके पश्चात देखें question number fifteen, the misadventure at the Y M C A pool happened when, misadventure का मतलब होता है एक जो है जो जिसमें कि एक जो है दुर्भाग्य या मृत्यु अभिव्यक्त की जाती है, जिसमें कि दुर्घटना इंडिकेट की जाती है। The misadventure at the Y M C A pool happened, इस वा, उस Y M C A pool में जो घटना घटित हुई, एक अप्रत्याशित घटना घटित हुई मृत्यु के रूप में, व्हेन जब, इसमें ए बी सी डी में से ही वाज एलोन, जब वो अकेला था, उस Y M C A pool में वो अकेला था, तब ये घटना घटित हुई थी। आगे देखेंगे question number 16, the incident in childhood had taken place at the beach in, ये जो बचपन के समय का जो घटना थी, जो बचपन के समय की घटना थी, हैड टेकन प्लेस, वो आगे तक बढ़ती गई। बीच का मतलब किनारा होता है, तो उसको आगे तक लेकर आई। The incident in childhood had taken place at the beach in, अर्थात जो बचपन में घटना घटित हुई थी वो उसे किनारे तक लेकर आई। तो इसमें फोर ऑप्शन सही, फोर ऑप्शन दिया गया है, जिसमें कि ऑप्शन नंबर डी सही है। कहाँ पर लेकर आई? कैलिफोर्निया में। कैलिफोर्निया में वो जो है लेकर के आया उसको, जो घटनाएँ उसके जीवन में घटित हुई थी। आगे देखेंगे, जब पूरी स्टोरी आप पढ़ेंगे तो सारी चीज़ें आपको समझ में आएंगी। आगे देखेंगे question number 17, the pool's depth at the deep, the pool's depth at the deep, depth का मतलब होता है तल से ऊपर। The pool's depth at the deep, अर्थात जो पूल था, जो तालाब था, वो तल से ऊपर था। गहरा, इंड वाज, उसकी जो गहराई थी वो क्या थी? 9 फीट, 9 फीट यानी बी ऑप्शन आपका यहाँ पर करेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्स एटीन देखेंगे। क्वेश्चन नंबर 18 में his mother warn, warned him against swimming in the Y Yakima river because it had, उसकी माँ उसे हमेशा चेतावनियाँ देती थी, उसको बताया करती थी तैरने के खिलाफ में। कहाँ पर? यकीमा रिवर में। यकीमा रिवर में के लिए उसको प्राय हिदायत दिया करती थी, चेतावनियाँ दिया करती थी। Because, क्योंकि it had, क्योंकि उसमें जो है many people had drowned there, क्योंकि वहाँ पे कई लोग जो है डूब चुके थे। तो इसमें ए बी सी डी में से आपका सी ऑप्शन सही है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 19 देखेंगे। The writer decided to learn to swim, लेखक ने निर्णय लिया तैरना सीखने का। When he was about, जब वो लगभग, तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में आपका ए ऑप्शन सही है, टेन आर इलेवन ईयर्स ओल्ड, वो 10 हुआ 11 वर्ष का था, तब उसने ये डिसीजन लिया था कि वो तालाब में तैरना सीखेगा। आगे देखें question number 20, question number 20 में William Douglas was a friend and adviser of, William Douglas जो थे एक मित्र के रूप में और एक सलाहकार के रूप में थे।
को इसमें जो है फोर ऑप्शन में सी ऑप्शन सही है, प्रेसिडेंट रूजवेल्ट। प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के लिए जो है विलियम डगलस एक मित्र के रूप में और एक सलाहकार के रूप में थे। तो किसके लिए थे? प्रेसिडेंट रूजवेल्ट के लिए थे। तो ये ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखेंगे, where was the lake Wentworth? Wentworth जो लेक थी, जो झील थी, वो कहाँ पर थी? तो इसका फोर ऑप्शन दिया गया है। फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, इन न्यू हैम्पशायर। न्यू हैम्पशायर में ये झील स्थित थी। तो ये ऑप्शन नंबर ए आपका करेक्ट है। इसके पश्चात देखें question number twenty two, how did Douglas make sure that he had conquered the old terror? How did Douglas make sure, Douglas कैसे निश्चित हुआ, किस प्रकार से उसको इसके भी बारे में जो है निश्चितता हुई, दैट ही हैड कंक्यूड कि उसने जीत लिया था द ओल्ड टेरर, मतलब पुराने भय को, पुराने डर को उसने उस पर विजय प्राप्त कर ली थी। तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है। फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, by swimming into the lake Wentworth. Wentworth में जो है तैरने के पश्चात उसको ये भय समाप्त हो गया था। तो ये आपका ऑप्शन नंबर डी सही है। हम देखेंगे question number twenty three, why was Douglas determined? Douglas ने, डगलस ने क्यों निश्चित किया, क्यों इस पर जो है निर्णय किया, to get over his fear of water, यानी जल के भय से ऊपर आने का, अर्थात जो जल में उसे भय लगता था उससे ऊपर आने के लिए क्यों निश्चित किया था। तो इसमें फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, बिकॉज क्योंकि ही वांटेड टू स्विम, क्योंकि वो तैरना चाहता था, in the water of the cascade, क्योंकि कैस्केड वाटर में वो तैरना चाहता था। तो ये ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। इसके पश्चात देखेंगे question number twenty four, why did Douglas hire an instructor? Hire का मतलब होता है नौकरी पर रखना, किसी को लगा लेना। तो why did Douglas hire an instructor, अर्थात डगलस ने एक इंस्ट्रक्टर को, एक प्रशिक्षक को क्यों रखा हुआ था नौकरी पर। तो इसमें जो फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, to overcome his fear of water, वो अपने जल के भय से, पानी के भय से ऊपर आना चाहता, चाहता था, एंड लर्न स्विमिंग, और तैराकी सीखना चाहता था, तो इसलिए उसने इंस्ट्रक्टर को रखा हुआ था। आगे देखेंगे question number twenty five, my dear friends, I hope that you are understanding my teaching, और मैं चाहूँगा कि आप चैनल को लाइक करेंगे और सब्सक्राइब करेंगे तथा अपने फ्रेंड्स में शेयर करेंगे, जिससे आने वाली बोर्ड परीक्षा में सबके लिए लाभकारी बन पावे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव देखेंगे, why did Douglas hate, Douglas क्यों घृणा करता था? पास्ट डिपेंड के सेंटेंस हैं। Why did Douglas hate, Douglas क्यों घृणा करता था? To walk with bare legs, bare means होता है नंगे, लेग्स मीन्स होता है पैर, अर्थात नंगे पैरों से जो है डगलस क्यों घृणा करता था? तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी सही है, because of skinny leg.
स्किनी का मतलब होता है पतला। तो because of skinny legs, क्योंकि because of skinny leg, skinny leg होने के नाते जो है वो नंगे पैर से हेट करता था। आगे देखें question number twenty six, what was the impact of the pool incident. जो पूल में तालाब में घटना घटित हुई थी उससे क्या प्रभाव पड़ा हुआ था। तो इसमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं। फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी सही है, ये डी नंबर ऑप्शन सही है। इसको देखेंगे यहाँ पर, इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है, हाइड्रोफोबिया वाज रिवाइव्ड। हाइड्रोफोबिया का मतलब होता है जो जल विरोधी चीज़ें होती हैं उसको दोहराना। तो यहाँ पर देखेंगे what was the impact of the pool incident, उस पूल की एक्सीडेंट से, दुर्घटना से क्या प्रभाव पड़ा हुआ था। तो इसमें चीज़ें आ रही हैं कि हाइड्रोफोबिया वाज रिवाइव्ड, जो जल विरोधी गतिविधियाँ थीं वो पुनः दोहराई गई थीं। तो इसमें ऑप्शन नंबर डी सही है। आगे देखें question number twenty seven, what does Douglas do to save himself in the pool. Douglas ने क्या करता है अपने आप को सुरक्षित करने का तालाब में। तो इसमें फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, यूज्ड his mind, अपने मस्तिष्क का प्रयोग करता है, उसने अपने मस्तिष्क का प्रयोग किया, एंड पुश्ड हिमसेल्फ अप, और अपने आप को आगे बढ़ाया। जब भी हम किसी डर के भय से युक्त होते हैं या किसी भय भय से के कारण ग्रसित होते हैं तो हम अपने डर को, अपने जो है सोच को आगे बढ़ाते हैं। तो यहाँ डगलस ने वही किया था। आगे देखें question number twenty eight, how did the instructor make Douglas a good swimmer. अर्थात डगलस को जो प्रशिक्षक था उसने कैसे एक अच्छा तैराक बनाया। तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है। फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, with the help of ropes and belt. Rope means होता है रस्सा और बेल्ट मीन्स होता है जो बेल्ट हम पहनते हैं बांधने के लिए। तो with the help of ropes and belt, rope और रस्से और बेल्ट्स की हेल्प से जो है उन्होंने उसको तैरा, तैराक, तैराकी सिखाने में निपुणता हासिल की थी। तो ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। इसके पश्चात देखें question number twenty two, twenty nine, twenty nine देखेंगे, how did this experience affect the author. कैसे इस अनुभव ने आथर पर प्रभाव जताया था, अर्थात आथर पर प्रभाव, लेखक पर प्रभाव दिया। तो इसमें फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, बिकेम हाइड्रोफेबिक। बिकेम हाइड्रोफेबिक का मतलब जल विरोधी गतिविधियों से, अर्थात जो जल विरोधी गतिविधियां थी उसके द्वारा जो है उसको बचाया हुआ था। एक्सपीरियंस इफेक्ट टू आथर, ये जो प्रयोग था, ये जो अनुभव था, आथर को ज़्यादा प्रभावित किया था। जल विरोधी गतिविधियों विधियाँ जो आई थी इसमें। क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखेंगे, What were the series of emotion, what were the series of emotion, यानी इमोशन का मतलब होता है एक अंतर मन की बात जिसको कि हम व्यक्त करते हैं अपनी भावनाएँ। तो what were the series of emotion, यानी मन में जो सीरीज थी, जो कल्पनाएँ थी, उसकी जो सोच थी, एंड फियर और जो भय था, दैट डगलस एक्सपीरियंस्ड, जिसको डगलस ने अनुभव किया था, when he was thrown into the well, जब वो तालाब में फेंक दिया गया था। तो यहाँ पर देखेंगे ये पैसिव वॉइस का सेंटेंस है, when he was thrown in the pool, जब वो तालाब में फेंक दिया गया था। अब इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी सही है, mixed feeling of confidence and fear, उसको जो है एक मिश्रित जो है अनुभव हुआ था, एक कॉन्फिडेंस का भी अनुभव हुआ था, एक जो है अपने आप में भरोसा का भी अनुभव हुआ था और भय का भी अनुभव हुआ था उस वक्त। तो देखेंगे ये ऑप्शन नंबर डी आपका सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी वन देखेंगे, What was the fear in Douglas mind, Douglas के मस्तिष्क में, डगलस के मन में क्या भय था, क्या भय समाया हुआ था। तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, ऑप्शन नंबर सी आपका सही है, बीइंग ड्रोन्ड। बीइंग ड्रोन का मतलब होता है डूब जाने का, तो उसको किसका भय था, डूब जाने का भय था। तो ये ऑप्शन नंबर सी आपका सही है। इसके पश्चात देखेंगे thirty two question, question number thirty two, what does deep water signify, what does deep water signify, ये जो गहरा जल था वो क्या संकेत देता था। तो इसमें ऑप्शन नंबर जो डी तक दिया गया है ए बी सी डी, इसमें ऑप्शन नंबर डी आपका सही है, फियर, फियर को इंगित करता था, फियर को बताता था, डर को बताता था। तो इसमें देखेंगे ऑप्शन नंबर डी सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखेंगे, What is the theme of the story deep water, deep water कहानी का उद्देश्य क्या है, इसमें कथन क्या है, कथानक क्या है, क्या चीज़ें इसमें बताई गई हैं। तो इसमें जो है हम देखेंगे कि A B C D option में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, victory in facing the fear, अर्थात डर पर जीत हासिल करना, अर्थात डर का सामना करना, उस पर जीत हासिल कर लेना, ये ऑप्शन नंबर ए आपका सही है। इस प्रकार देखेंगे question number thirty four, what did William C Douglas desire for, अर्थात विलियम सी डगलस की डिजायर क्या थी, किसके विषय में वो सोचते थे। तो यहाँ पर फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर सी है सही, टू लर्न स्विमिंग, किसके बारे में उनकी इच्छाएँ थी, तैर, तैरना सीखना, यानी तैराकी को सीखने का उन्होंने जो है डिजायर कर रखा था, इच्छा कर रखी थी। आगे देखें question number thirty five, what is haunting the author, haunting का मतलब होता है पीछा करना, एक प्रेतात्मा के रूप में या यादृश चीज़ों के रूप में जो उसकी पीछा करती थी। What is haunting the author, अर्थात हाथर को, आथर को जो है भयभीत करने वाली आत्माएँ या प्रेतात्माएँ जो है क्या हैं। तो इसमें देखेंगे फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, terrible experience in the pool, अर्थात जो भयानक अनुभव थे तालाब में, वो चीज़ें उसका पीछा करती थीं, बार बार उसको याद आती थीं, उसको भयभीत करती थीं। तो ऑप्शन नंबर ए सही है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स देखेंगे, where did the writer go, लेखक कहाँ गया? When he was three or four years old in the story, जब वो तीन व चार वर्ष का था कहानी में, तो राइटर कहाँ गया, तो इसके विषय में आपको बताना है। तो इसके लिए ऑप्शन नंबर आपका सी सही है, वो कैलिफोर्निया को गया हुआ था। California the name of a country, तो यहाँ पर कैलिफोर्निया में वो गया हुआ था, तो ये सी ऑप्शन आपका सही है। इसके पश्चात देखेंगे question number thirty seven, Y M C A stand for, Y M C A स्थित था, स्थित है किसके लिए था, तो इसमें देखेंगे फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी सही है, यंग मेंस क्रिश्चियन एसोसिएट, यानी जो युवक क्रिश्चियन थे उनके लिए बनाया गया हुआ था। ये जो पूल बना हुआ था वाई एम सी ए पूल था, जिसमें कि नीट एंड क्लीन वो था, जिसमें कि लोग तैरना सीखते थे, तो ये जो है यंग मेंस क्रिश्चियंस के लिए बनाया गया था, तो ऑप्शन नंबर डी सही है। इसके पश्चात देखें question number thirty eight, what is the story deep water speaking about, deep water जो कहानी है वो किसके विषय में क्या बताती है, यानी क्या कहती है, तो इसमें हम देखेंगे क्या कह रही है Deep Water जो स्टोरी है आपकी, जो Deep Water जो आपका चैप्टर है ये किसके विषय में बता रहा है, तो इसमें देखेंगे ऑप्शन नंबर ए सही है, फियर ऑफ वाटर यानी जल से भय, and the way of overcome it और उससे बाहर आना, ये चीज़ बताती है। एक तरफ भय और दूसरा उस भय से ऊपर आ जाना। क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखेंगे, for how many years had the author taught in his school in Yakima, अर्थात यकीमा के अपने विद्यालय में लेखक ने कितने वर्षों तक पढ़ाया, तो इसमें देखेंगे फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर ए सही है, टू इयर्स, उसने कितने वर्षों तक वहाँ पर टीचिंग किया था, पढ़ाया था, तो टू इयर्स यहाँ पर सही माना जाएगा। इसके पश्चात देखें question number fourteen, who is the author of deep water, deep water का लेखक कौन है, तो इसमें फोर ऑप्शन दिए गए हैं। फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर डी सही है, जैसा कि आप लोग जानते हैं विलियम डगलस जो थे इसके ऑथर हैं, इसके लेखक हैं। आगे देखेंगे question number forty one, at first सर्वप्रथम why was the writer not much frightened, लेखक बहुत ज़्यादा भयभीत नहीं हुआ था, सर्वप्रथम लेखक बहुत ज़्यादा भयभीत नहीं हुआ था। When he was thrown into the pool, जब वो तालाब में फेंक दिया गया था। इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर डी सही है, because of confidence, क्योंकि उसे भरोसा था, विश्वास था, यानी अपने आप पर उसको यकीन था, इसलिए वो ज़्यादा भयभीत नहीं हुआ था। आगे देखेंगे question number forty two, what distance Douglas covered while swimming across the lake Wentworth. जिसमें देखेंगे कि व्हाट डिस्टेंस डगलस कवर्ड, क्या दूरियाँ, कौन सी दूरियाँ होती थीं जो डगलस को ढक लेती थीं while swimming across lake Wentworth, जब उस झील को पार करने का प्रयास करता था तो कौन सी चीज़ें थीं जो उसे ढक लेती थीं। तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, कितनी दूरी थी उस चीज़ों की जो क्रॉस करना होता था उसको। वेंटवर्थ जो लेक थी, जो झील थी, उसकी दूरी के विषय में बताया गया है। What distance Douglas covered while swimming, जब वो तैराकी के समय में होता था तो कितनी दूरी तक वो तैर लेता था। तो इसमें जो है ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, टू मिल्स, टू मिल तक अपनी तैराकी में निपुणता प्राप्त कर ली थी। क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री देखेंगे, what was stopping Douglas to get into the water of cascade, अर्थात कैस्केड जल में जाने के लिए क्या थी चीज़ें जो आथर को रोकती थीं। तो इसमें जो है देखेंगे फोर ऑप्शन में, फोर ऑप्शन में ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, memories full of terror in the pool, यादें जो यादें थी, जो उसका स्मरण था जो कि पूर्ण रूप से भय से भरा हुआ था तालाब में, वो चीज़ें उसे क्या करती थी, रोक देती थी प्रायः। आगे देखें question number forty four, question number forty four is the most important for your exam. I cross the, I cross to oblivion and the curtain of life fell, what does oblivion means. तो यहाँ पर देखेंगे ओब्लियम का मतलब होता है कल्पित विज्ञान, जिसको कहते हैं एक्शन के रूप में, जो एक कल्पना के रूप में एक साइंस होती है, कल्पित ज्ञान होता है, विज्ञान होता है, उसको ओब्लिवियन कहते हैं। तो आई क्रॉस टू ओब्लिवियन का मतलब मैं उस कल्पित विज्ञान से अर्थात उस एक्शन से, उस कार्य से को पार किया, and the curtain of life fell, और जीवन का पर्दा जो है गिरा। व्हाट डज ओब्लियम मीन्स, तो यहाँ पर पूछा गया है कि ओब्लियम का मतलब क्या है। तो ओब्लियम का मतलब होता है एक कल्पित विज्ञान या एक action. What does oblivion means, तो ओब्लियम का क्या मतलब होता है, ओब्लियम का मतलब होता है ये कल्पित विज्ञान। तो इसको देखेंगे, फोर ऑप्शन दिए गए हैं, फोर ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर सी सही है, अनकॉन्शियसनेस। अनकॉन्शियसनेस का मतलब होता है अचेतना, कॉन्शियस का मतलब चेतना और अनकॉन्शियस का मतलब अचेतना। तो इसमें ऑप्शन नंबर आपका सी सही है। आगे देखेंगे, this is the last question for this video my dear friends. तो देखेंगे question number forty five, why did Douglas mother recommend, Douglas की माँ क्यों प्राय जो है रिकमेंड करती थी that he should learn swimming at the Y M C A, कि उसे स्विमिंग वाई एम सी ए में सीखना चाहिए। इस बारे में डगलस की माँ प्राय जो है क्यों रिकमेंड कर, क्या करती थी, कहा करती थी, जो कि एक स्विमिंग पूल है वाई एम सी ए। तो इसमें फोर ऑप्शन दिया गया है, फोर ऑप्शन में इस ऑप्शन नंबर आपका डी सही है, लास्ट वाला, because it was shallow, shallow and safe, क्योंकि वह उथला है। शैलो मतलब होता है उथला, एंड सेफ मीन्स वो सुरक्षित, अर्थात वो ज़्यादा गहरा नहीं है, उथला है और सुरक्षित है, इसलिए प्राय जो है डगलस की मदर उसको जो है रिकमेंड करती थी, कहती थी कि वो Y M C A pool में ही तैराकी का कार्य सीखे। तो इस तरह से my dear student, this is the last questions of multiple choice 45। तो हम यहाँ पर इसको इस तरह से समझेंगे। मैं चाहूँगा कि आप लोग चैनल को लाइक करेंगे, सब्सक्राइब करेंगे और अपने फ्रेंड्स में शेयर करेंगे, जिससे प्रत्येक स्टूडेंट के पास हमारा ये वीडियो पहुँच पावे और हर एक स्टूडेंट इसका लाभ उठा पावे। तो इसी के साथ मैं वीडियो, वीडियो को यहाँ पर क्लोज कर रहा हूँ, समाप्त कर रहा हूँ। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।